Hello everyone, welcome in my YouTube channel. So आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे A B two type molecule कि ए बी टू टाइप का जो मॉलिक्यूल होता है उसकी symmetry क्या होती है, कैसी उसकी shape होती है और उसके अंदर कित, कितने वाइब्रेशनल मोड्स होते हैं, क्या क्या उनके बारे में जो है, कौन से मोड I R active होंगे, कौन से इनएक्टिव होंगे, कौन से मोड रमन एक्टिव होंगे, इनएक्टिव होंगे। तो आज के इस लेक्चर में हम इन सब के बारे में स्टडी करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है यहाँ पे देखो, सबसे पहले है कि हम पढ़ रहे हैं क्या ए बी टू टाइप का molecule. So A B two type के मॉलिक्यूल के अंदर हम मेनली symmetry की बात करेंगे और shape की बात करेंगे। तो हमें पता है कि जो A B two type molecule हो गया, ए बी थ्री हो गया, ए बी फोर हो गया, इस तरीके के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं are the type of polyatomic molecule. ये पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल होते हैं। पॉलीएटॉमिक का मतलब क्या होता है कि उसके अंदर एक से ज़्यादा एटम प्रेजेंट होते हैं। पॉलीएटॉमिक का मतलब क्या होगा कि इसके अंदर एक से ज़्यादा क्या प्रेजेंट होते हैं, एक से ज़्यादा एटम प्रेजेंट होते हैं। That's why it is called as polyatomic molecule. अब पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है और उसके अंदर एक से ज़्यादा एटम है तो क्या होगा, उसके अंदर एक से ज़्यादा फंडामेंटल वाइब्रेशंस भी होंगी, उसके अंदर उसकी फ्रीक्वेंसीज भी होंगी। तो वो हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है कि here we know that a polyatomic molecule have a more than one fundamental vibrations. क्योंकि अगर मॉलिक्यूल ही हमारा पॉलीएटॉमिक है तो उसके अंदर होने वाली फंडामेंटल वाइब्रेशंस भी क्या होंगी, एक से ज़्यादा होंगी। तो हम बेसिकली पढ़ क्या रहे हैं, ए बी टू टाइप के मॉलिक्यूल। तो ए बी टू का जो मॉलिक्यूल होता है उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है वो हम दो तरीके से कर सकते हैं। या तो हम उसको लीनियर मॉलिक्यूल की तरह कर सकते हैं या हम उसको बेंट मॉलिक्यूल की तरह कर सकते हैं, या दो तरीके की यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन हो सकती है। अब बेसिकली हम इसके अंदर किसकी बात कर रहे हैं, symmetry की बात कर रहे हैं और shape की बात कर रहे हैं। तो shape को आ, कौन वेरीफाई करता है, shape is verified by general structure. Shape जो है वो हम इसके जनरल स्ट्रक्चर को देख के हम वेरीफाई करेंगे। और symmetry को कौन वेरीफाई करता है, symmetry को उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट ग्रुप होता है वो symmetry को क्या करता है, जो कि है वेरीफाई करता है। तो सबसे पहले हम shape की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखो shape में क्या हो रहा है, shape is verified when we see its general structure. Shape को हम किस तरीके से वेरीफाई करते हैं, जब हम इसके जनरल स्ट्रक्चर को देखेंगे। तो जनरल स्ट्रक्चर में क्या हो सकता है, मान लिया मेरा ए बी टू टाइप का मॉलिक्यूल था, ए को सेंट्रल मेटल एटम रखा और बी को कॉर्नर्स पे रखा, तो ये मॉलिक्यूल क्या कहलाता है, लीनियर। या फिर ये क्या हो सकता है, बेंट हो सकता है। अब ये, अब किस केस के अंदर ये लीनियर बनेगा, किस केस के अंदर ये बेंट बनेगा, वो हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, जब हम एक पर्टिकुलर एग्जाम्पल लेके चलेंगे।
नेक्स्ट हमारे पास आता है symmetry. Symmetry को हम किससे वेरीफाई करते हैं? Symmetry को हम उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट ग्रुप होता है उससे वेरीफाई करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं एग्जांपल लेते हैं सी ओ टू और एच टू ओ का। सी ओ टू की जो shape होती है वो लीनियर दिखाई जाती है और एच टू ओ की जो shape होती है वो हमेशा हमें बेंट फॉर्म के अंदर दिखाई देता है। कभी भी लीनियर फॉर्म में एच टू ओ हमें दिखाई नहीं देगा। अब रीज़न क्वेश्चन ये अराइज होता है कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि देखो यहाँ पे क्या है, सी ओ टू मॉलिक्यूल है और कार्बन कितने बॉन्ड बना सकता है मैक्सिमम, जो है हमारा कार्बन जो है कितने बॉन्ड बना सकता है, चार बॉन्ड बना सकता है। तो वन टू थ्री फोर, इसने क्या कर लिया, अपने चार बॉन्ड अपनी वैलेंसी को कंप्लीट कर लिया। और ऑक्सीजन पे क्या होते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि ऑक्सीजन जो है वो लीनियर फॉर्म में इसलिए है क्योंकि जो सेंट्रल मेटल एटम है उस सेंट्रल मेटल एटम ने अपनी वैलेंसी को पूरा कर रखा है और इन ऑक्सीजन की वैलेंसी कंप्लीट नहीं है। तो क्या होगा कि इनके बीच में क्या होना चाहिए, रिपल्शन होना चाहिए। लेकिन क्या है कि इनकी जो डिस्टेंस है ना वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर है, तो क्या होगा इनके अंदर इलेक्-, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन नहीं हो पाएगा। That's why इनकी जो shape होगी वो लीनियर होगी। अब हम बात कर लेते हैं एच टू ओ के अंदर बेंट क्यों होती है, क्योंकि अगर हम एच टू ओ के मॉलिक्यूल के अंदर देखें तो सेंट्रल में जो हमारा एटम है वो होता है ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। जो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हमने इस तरीके से रिप्रेजेंट किए, ये ऐसे नहीं होते, ये स्पेस के अंदर कुछ इस तरीके से लाई करते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर लाई करते हैं। तो इनके अंदर क्या होता है कि इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स के बीच में क्या होगा, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होंगे। इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होने की वजह से क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इधर की तरफ मूव करेगा और ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है ये इधर की तरफ मूव करेगा। तो मान लो जब इन दोनों के बीच में इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन हुआ, उस केस में क्या होगा कि ये वाला इधर आ गया और ये वाला इधर आ गया। अब क्या होगा, अब जो हमारा ऑक्सीजन जो बना हुआ है, ऑक्सीजन जो बना हुआ है वो भी किससे बनता है, इलेक्ट्रॉन, ये जो बॉन्ड बनेगा ये भी इलेक्ट्रॉन से बना हुआ है। तो इसमें क्या होगा, अब इस वाले इलेक्ट्रॉन में और इस वाले इलेक्ट्रॉन में क्या होगा, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होगा। इस वाले में और इस वाले में इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन जब होगा तो अगेन क्या करेगा, ये वाला उधर मूव करेगा और ये वाला इधर मूव करेगा, यानी कि ये जो हाइड्रोजन है ये कहीं यहाँ पे आ जाएगा। तो यानी इसलिए जो हमारा एच टू ओ की shape जो होती है वो बेंट shape होती है, ठीक है। तो ये रीज़न होता है कि सी ओ टू का जो हमें लीनियर मिलता है और एच टू ओ का जो है हमें यहाँ पे बेंट मिलता है। अब बात कर, ये तो हमने बात कर ली shape की कि shape जो है वो लीनियर कब होगी, बेंट कब होगी। अब हम बात कर लेते हैं symmetry की, और symmetry की जब हम बात करेंगे तो उसके अंदर हम बात करेंगे उसके करस्पॉन्डिंग, अ, जो पॉइंट ग्रुप होगा उसकी। तो देखो यहाँ पे है कि point group are necessary to represent the symmetry and symmetry elements in a molecule. कि जब हम किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर उस मॉलिक्यूल की symmetry के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर हमें उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट ग्रुप्स होते हैं ना उनके बारे में पता होना चाहिए, तभी हम उसकी क्या कर सकते हैं, symmetry को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे AB2 type का मॉलिक्यूल है, देखो हमारे पास क्या है, एक तो हमने AB2 type का मॉलिक्यूल इस तरीके से लिया है, एक बार मैंने ये इसमें ये लिया है और बेंट में ये लिए है। अब देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, हम जनरल AB2 की बात कर रहे हैं, मैं जनरल AB2 molecule की बात कर रहे हैं। तो इसके अंदर जो सेंट्रल मेटल एटम होता है वो ए भी हो सकता है और बी भी हो सकता है। ये कोई नेसेसरी नहीं है कि जो है हम ए ही लें या फिर सेंटर में बी ही लें। वो ज़रूरी कब हो जाता है, जब हमको एक पर्टिकुलर एग्जाम्पल लेके चलते हैं। जैसे CO2 का लिया तो सेंटर में हमने कार्बन को रखा, H2O का लिया तो सेंटर में हमने ऑक्सीजन को रखा। लेकिन इन जनरल अगर मैं बात करूँ तो AB2 molecule के अंदर क्या होता है कि मैं किसी को भी रख सकती हूँ, तो, तो यहाँ पे दो ओरिएंटेशन बनती है, या तो मैं ए को सेंटर में रख दूँ या फिर क्या होगा बी को सेंटर में रख दें। इस तरीके से दो पॉसिबिलिटी ये अराइज हो सकती हैं। सिमिलर तरीके से बेंट के केस में भी क्या होगा, दो पॉसिबिलिटी अराइज हो सकती हैं, एक तो ये वाली अराइज हो सकती है या फिर एक ये वाली पॉसिबिलिटी जो है अराइज हो सकती है। तो वही यहाँ पे मैंने रिप्रेजेंट की है। तो इसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट ग्रुप आता है वो डी इन्फिनिटी एच आता है, इसके corresponding point group C infinity V आता है और इसके corresponding two C two V और इसके करस्पॉन्डिंग सी एस। अब जो यहाँ पे क्वेश्चन क्या अराइजेज होता है, क्वेश्चन क्या अराइज होगा कि जो हमारे इसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट ग्रुप आ रहा है वो डी इन्फिनिटी एच है, तो ये कैसे आया। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि इन पॉइंट ग्रुप के करस्पॉन्डिंग की कैसे आते हैं। सो, इसको अंडरस्टैंड करेंगे तो देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, AB2 type का मॉलिक्यूल पढ़ रहे हैं और AB2 type के मॉलिक्यूल के अंदर सबसे पहले हम इस इन दो लीनियर वालों के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे, ये जो दो हमारे लीनियर हैं इनकी केस में पहले बात करेंगे। तो क्या होता है कि in linear molecule we get infinite number of symmetry elements. जो लीनियर मॉलिक्यूल के केस के अंदर क्या होता है, हमारे पास infinite number of symmetry elements होते हैं, यानी कि जो हमारा symmetry एलिमेंट्स होता है वो एक्स एक्सिस के अलोंग भी हो सकता है, वो वाई एक्सिस के अलोंग भी हो सकता है, वो जेड एक्सिस के भी अलोंग हो सकता है। ठीक है, so so on the basis of infinite symmetry elements in a linear molecule, so जो इसके बेस पे कि हमारा जो लीनियर मॉलिक्यूल है उसके अंदर इनफाइनाइट नंबर ऑफ क्या प्रेजेंट है, symmetry एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं। तो यहाँ पर जो पॉइंट ग्रुप अराइज होगा इस, इसके करस्पॉन्डिंग वो एक तो होता है डी इन्फिनिटी एच और एक क्या होता है सी इन्फिनिटी we.
ठीक है, यानी अगर हमारा कोई भी लीनियर मॉलिक्यूल होगा तो उस लीनियर मॉलिक्यूल के करस्पॉन्डिंग हमारे पास जो पॉइंट ग्रुप अराइज होंगे that is C C C infinity V and D infinity H. अब क्या होगा, अब हमें ये डिटरमाइन करना है कि कब तो हमारा डी इन्फिनिटी एच होगा और कब सी इन्फिनिटी वी होगा। तो इसको प्रेडिक्ट करने के लिए अब हम नेक्स्ट symmetry element, next जो हमारा symmetry एलिमेंट है उसकी बात करेंगे, जो है centre of symmetry. Centre of symmetry की क्या होता है, सेंटर ऑफ symmetry को समझते हैं कि मान लो ये कोई मेरा सेंट्रल मेटल एटम है, ठीक है, जब इस सेंट्रल एटम से मैं इस साइड चलूँ तो भी मेरे को वही एलिमेंट मिले, इस साइड चलूँ तो भी, ऊपर जाएँ तो भी और नीचे आए तो भी क्या हो, हमें यहाँ पे सेम symmetry ऑब्जर्व हो इन ऑल डायरेक्शन। तो उसको हम क्या बोलते हैं कि इस मॉलिक्यूल के, तो हम क्या बोलेंगे कि इस मॉलिक्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, सेंटर ऑफ symmetry जो है यहाँ पे प्रेजेंट होगा। सिमिलर तरीके से क्या होगा कि हम बात किसकी कर रहे हैं, लीनियर के केस की बात कर रहे हैं, तो लीनियर में क्या होगा, ये वाला मेरा कोई पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, और इस पॉइंट से जब हम इधर की साइड चलें तो हमें सेम symmetry मिले, और जब इधर चलें तब भी हमें क्या हो, सेम symmetry ऑब्जर्व हो। तो हम क्या बोलेंगे कि उस केस के अंदर इसमें क्या प्रेजेंट है, सेंटर ऑफ symmetry प्रेजेंट है। तो सेंटर ऑफ symmetry प्रेजेंट है। तो अगर किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर, किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर अगर सेंटर ऑफ symmetry प्रेजेंट है, अगर किसी मॉलिक्यूल के अंदर सेंटर ऑफ symmetry प्रेजेंट है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट ग्रुप होता है वो होता है डी इन्फिनिटी एच। और अगर उसके करस्पॉन्डिंग कोई सेंटर ऑफ symmetry प्रेजेंट नहीं है तो हमारा क्या बनेगा, सी इन्फिनिटी वी। तो अगर हम इस केस की बात करें, जैसे इसमें इस केस की बात करें, सेंटर में हमारा ए है, इस हम जब इधर चले तो मेरे को क्या मिला, बी मिला, और इधर चलते हैं तो भी क्या मिलता है, बी मिलता है। यानी कि इसके अंदर क्या है, सेंटर ऑफ symmetry है, लेकिन इसके अंदर देखो इधर बी है, इधर चले तो बी मिला और इधर चलते हैं तो ए मिलता है, यानी कि क्या है, इसके अंदर सेंटर ऑफ symmetry नहीं है। तो जिसके अंदर सेंटर ऑफ symmetry होगी वो क्या कहलाएगा, डी इन्फिनिटी एच, और जिसके अंदर सेंटर ऑफ symmetry नहीं है तो वो क्या कहलाता है हमारा यहाँ पे सी इन्फिनिटी वी. जैसा आप यहाँ देख सकते हो इसका डी इन्फिनिटी एच क्यों है, क्योंकि इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सेंटर ऑफ symmetry प्रेजेंट है। इधर चले तो भी बी और इधर चलते हैं तो भी बी, लेकिन इसका, इसके अंदर क्या है, सेंटर ऑफ symmetry प्रेजेंट नहीं है, that's why जो है इसका क्या हो जाएगा, point group C infinity V. अब हम बात कर लेते हैं किसकी, इन बेंट वालों की।
बेंट में क्या है, इन बेंट केस सबसे पहले हम जो पॉइंट ग्रुप बता रखा है वो बता रखा है सी टू वी. अब सी टू का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे क्या होता है C two axis of rotation, मतलब C two axis of rotation का मतलब क्या होगा कि देखो मान लो मेरा ये कोई मॉलिक्यूल है, ए बी टू टाइप का मॉलिक्यूल है, मैंने क्या किया इसके बीच में मैंने क्या अप्लाई कर दी, ये मैंने एक्सिस लगा दी, ठीक है, और इनको मैंने नंबरिंग दे दी क्या, ये मेरा बी वन है, ये बी टू है। तो सी टू क्यों बोला इसको, मैं इस बात के बारे में बता रही हूँ क्योंकि इसके अंदर सी टू एक्सिस है, और सी टू एक्सिस कैसे होगी हम वो देखते हैं। देखो यहाँ पे मैंने एक्सिस लगाई, अगर मैं इस एक्सिस को एक बार रोटेट करती हूँ तो ये जो बी वन है ये कहाँ आ जाएगा, इधर आ जाएगा, और ये जो बी टू है ये कहाँ चले जाएगा, यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने एक बार और एक्सिस को क्या किया, रोटेट किया। जब मैं दोबारा से एक्सिस को रोटेट करती हूँ तो ये हमारा बी वन कहाँ चला गया था यहाँ पे, तो अगेन से ये बी वन कहाँ पे आ जाएगा, अपनी ओरिजिनल पोजीशन के ऊपर आ जाएगा। यानी कि एक्सिस ऑफ सिमेट्री क्या होता है कि हम कितने रोटेशन देने के ऊपर हमारी सेम सिमेट्री ऑब्जर्व हो रही है, वो कहलाता है एक्सिस ऑफ सिमेट्री। तो इसके अंदर मैंने दो बार रोटेशन दिया और दो बार रोटेशन देने से क्या हो रहा है कि मेरे वहाँ पे क्या आ रही है, सेम सिमेट्री ऑब्जर्व हो रही है, that's why it is called as C two axis of rotation होता है। सिग्मा, अब सी टू वी, वी किसको रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे, इसका, इसके अंदर क्या है, एक वर्टिकल प्लेन है, तो सी टू वी किसको रिप्रेजेंट करेगा, जो हमारा जो है सी टू वी, यहाँ पे सी एन वी भी हो सकता है, यानी कि एक्सिस ऑफ रोटेशन। जैसे वो अगर हम इसके अंदर तो दो बार रोटेशन करने से सेम सिमेट्री ऑब्जर्व हो रही है, मान लो कि दो बार सेम करने से ना आ रही हो, तीन बार C three V C four V, इस तरीके से भी हो सकती है। एन क्या रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे, ये ट्रिक है याद रखने की कि एन जो होता है नंबर ऑफ कॉर्नर, कि कितने कॉर्नर है, तो इसके कितने कॉर्नर है, दो कॉर्नर है बी वन बी टू, तो यहाँ पे इसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट ग्रुप हो गया वो क्या हो गया, सी टू वी. अब इतना इसके अंदर कितना एंगल है वो हम किस तरीके से निकाल सकते हैं, three sixty degree by N, N जो हमारा होगा यहाँ पे वो टू होगा। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इसके जो है कितने डिग्री पे हमने इसको रोटेट किया, जब हमारे पास जो है सिमेट्री आ रही है तो हम वहाँ से इसके एंगल को फाइंड आउट कर सकते हैं। फिर जो हमने नेक्स्ट लिया उसके अंदर क्या था, उसके अंदर जो ये वाला एग्जाम्पल था ये तो हमने चेक कर लिया कि इसके अंदर क्या होती है, एक C two axis of symmetry होती है, वर्टिकल प्लेन होता है, that's why इसका जो पॉइंट ग्रुप हो गया वो सी टू वी हो गया, ठीक है। अब हम इसके अंदर चेक करते हैं, अब इसके अंदर देखो सेंटर ऑफ सिमेट्री तो एक्सिस ऑफ सिमेट्री तो हो नहीं सकती क्योंकि एक तरफ ए है एक तरफ इसके अंदर बी है, तो एक्सिस ऑफ सिमेट्री तो हो नहीं सकती। अब हम क्या देखते हैं, इसकी mirror image C S point group के करस्पॉन्डिंग हम क्या चेक करते हैं, उसकी मिरर इमेज। अगर मिरर इमेज आइडेंटिकल है तो वो क्या कहलाता है, सी एस पॉइंट ग्रुप।
तो इस तरीके से जो है हम AB2 molecule के अंदर उसके पॉइंट ग्रुप को बताते हैं। फिर हम देखते हैं यहाँ पे एग्जांपल, जैसे लीनियर में हमने किसका एग्जांपल ले सकते हैं, सी ओ टू का ले सकते हैं, बेंट के अंदर हम एस ओ टू का ले सकते हैं, फिर एच टू ओ का ले सकते हैं। अब हम इनके अंदर बात करेंगे कि वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसीज के बारे में। तो जो यहाँ पे वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी का जो कंसेप्ट आता है ना, that is related to the degree of freedom. Degree of freedom क्या होता है कि किसी भी एक पार्टिकल की स्पेस में पाए स्पेस में पाए जाने की कितनी प्रोबेबिलिटी हो सकती है, वो क्या कहलाता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम, कि वो एक्स एक्सिस के अंदर पाए, वाई के अंदर पाए या जेड के अंदर पाए जाए। तो यहाँ पर जो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होता है ना, वो थ्री एन के इक्वल होता है, ठीक है। एन क्या रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे, एन रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें लीनियर मॉलिक्यूल के अंदर, तो लीनियर, अब देखो थ्री एन को ना हम दो तरीके से अरेंज करते हैं, एक तो करते हैं थ्री एन माइनस फाइव में और एक करते हैं थ्री एन माइनस सिक्स के लिए। थ्री एन माइनस फाइव जो होता है वो लीनियर के लिए होता है और थ्री एन माइनस सिक्स जो होता है वो किसके लिए होता है, बेंट के लिए होता है। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, लीनियर मॉलिक्यूल के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारे पास कितना होंगे, थ्री एन माइनस फाइव होंगे, जिसके अंदर से ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम तो तीन होंगे, रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम दो होंगे और वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम तो हमें फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम का मतलब क्या होता है कि कोई भी एक मॉलिक्यूल है वो कितनी डायरेक्शन के अंदर ट्रांसलेट हो सकता है, यानी कि एक्स के अंदर हो सकता है, वाई के अंदर हो सकता है और जेड के अंदर हो सकता है। तो that's why जो हमारे ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम होते हैं वो तीन होते हैं। रोटेशनल मतलब कितनी तरीके से वो रोटेट कर सकता है, तो वो हमारे पास यहाँ पे कितने होंगे, दो होंगे। और वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या करने हैं, हमें यहाँ से फाइंड आउट करने हैं। तो कैसे करेंगे, हमें पता है कि जो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है वो किसके इक्वल होता है, vibrational plus rotational plus translational. तो हमें पता है कि जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है वो थ्री एन होता है। एन क्या होता है यहाँ पे, नंबर ऑफ एटम। तो अगर मैं निकाल लूँ इसके अंदर वाइब्रेशनल डिग्री, मेन क्या करना है हमें, वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम को फाइंड आउट करना है। तो क्या होंगे, थ्री इन, थ्री इंटू में एन की वैल्यू कितनी होगी, कितने नंबर ऑफ एटम है, हम क्या पढ़ रहे हैं, AB2 पढ़ रहे हैं ना, तो टोटल नंबर कितने एटम कितने हो गए इसके अंदर, तीन, दो तो बी हो गए और एक ए हो गए, तो टोटल नंबर ऑफ एटम कितने हो गए, थ्री। तो three into three is equal to vibrational plus rotational plus translational, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब देखो ट्रांस रोटेशनल हमें पता है, ट्रांसलेशनल हमें पता है, तो वाइब्रेशनल निकाल सकते हैं। वाइब्रेशनल को मैंने यहाँ पे एक्स मान लिया, एक्स मान के बाकी सब पुट किए, थ्री थ्री जा nine, x plus three two five, तो ऐसे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फोर। यानी कि हमारे पास जो total number of vibrational degree of freedom है वो कितने आ गए, चार आ गए। यानी कि ये जो हम पीछे जो वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम निकाल रहे थे यहाँ पे, ये टोटल जो वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम थे ये हमारे पास कितने आ गए यहाँ पे, फोर आ गए। अब हमें ये फोर वाइब्रेशनल डिग्री में से देखना है कि स्ट्रेचिंग कितने हैं और बेंडिंग कितने होंगे। तो इसका लिए फॉर्मूला होता है, अगर हमें स्ट्रेचिंग वाइब्रेशंस निकालनी है तो एन माइनस वन का यूज़ करते हैं। एन क्या होता है, जितने नंबर ऑफ एटम्स होते हैं। तो A B two molecule, A B two molecule के अंदर कितने एटम हैं, तीन, तो तीन रख दिया, माइनस वन तो is equal to to, तो दो तो क्या हो गए हमारे पास स्ट्रेचिंग। अब बेंडिंग कैसे निकालेंगे, बेंडिंग में भी क्या होगा, टोटल में से स्ट्रेचिंग वाले माइनस कर देते हैं। तो टोटल कितने हैं, तीन है, स्ट्रेचिंग वाले कितने हो गए, दो, सॉरी टोटल में से स्ट्रेचिंग माइनस करते हैं तो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारे पास कितने आए थे, चार, तो चार में से कितने माइनस कर देंगे, स्ट्रेचिंग वाले, तो स्ट्रेचिंग वाले क्या माइनस कर दिए, दो, तो हमारे पास दो क्या आ गए बेंडिंग और दो क्या आ गए यहाँ पे स्ट्रेचिंग। अब जैसे मैंने एग्जांपल लिया सी ओ टू का, ये लीनियर का पढ़ रहे हैं तो मैंने यहाँ पे लीनियर का एग्जांपल लिया, किस तरीके से बेंडिंग आएगा, किस तरीके से स्ट्रेचिंग आएगा। तो देखो सी ओ टू में हम क्या कर सकते हैं, सी ओ टू के अंदर या तो ये वाला केस हो सकता है कि हम क्या करें, एक को मैंने इस तरह सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग की, एक की सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग की, ठीक है, या फिर इसी को मैं किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये तो हमने दोनों को बाहर की तरफ खींचा, दोनों को अंदर की तरफ भी कंप्रेस कर सकते हैं, तो एक केस ये बनेगा। उसके बाद एक केस क्या बन सकता है इसके अंदर कि मैं दोनों को एक तरफ खींचूं, यानी कि इस वाले को भी इधर की तरफ खींचूं और इस वाले को भी, यानी कि दोनों को बाहर की तरफ, या फिर क्या हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है दोनों को इस तरफ खींचूं। ये तो पॉसिबिलिटी किसकी अराइज होगी, स्ट्रेचिंग वाले की। सिमिलर तरीके से बेंडिंग में भी पॉसिबिलिटी अराइज हो सकती है कि मैंने इन दोनों, इस वाले कार्बन को तो ऊपर की तरफ स्ट्रेच किया और इन दोनों ऑक्सीजन को नीचे की तरफ स्ट्रेच किया, या फिर इसका रिवर्स कर सकते हैं, कैसे कि इस वाले कार्बन को तो नीचे स्ट्रेच किया और बाकी दोनों को क्या किया, ऊपर की तरफ स्ट्रेच किया, तो ये क्या हो गए, इसके अंदर स्ट्रेचिंग वाइब्रेशंस हो गए। तो इस तरीके से क्या हो गए, इसके अंदर कुछ स्ट्रेचिंग वाइब्रेशंस होंगे और कुछ बेंडिंग वाइब्रेशंस होंगे। अब हम बात करते हैं कि इनके अंदर से, इन स्ट्रेचिंग और बेंडिंग वाइब्रेशंस के अंदर कौन से I R active होंगे, कौन से I R inactive होंगे। साथ के साथ इन I R के साथ साथ हम चेक करेंगे कि कौन से रमन एक्टिव होंगे और कौन से रमन इनएक्टिव होंगे, ठीक है। तो इसको स्टडी करेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या होगा कि in these vibration some are active and some are inactive. इनके अंदर क्या होंगे, कुछ तो एक्टिव होंगे और कुछ इनएक्टिव होंगे। It can be predicted by the use of selection rule. तो इसको हम किसकी हेल्प से प्रेडिक्ट करते हैं, सिलेक्शन रूल की हेल्प से प्रेडिक्ट करते हैं। अगर मान लो कि कोई भी मॉलिक्यूल है, उस मॉलिक्यूल के अंदर अगर डायपोल मोमेंट चेंज हो रहा है तो वो क्या कहलाता है, I R active. और अगर डायपोल मोमेंट चेंज नहीं हो रहा तो वो क्या कहलाएगा, I R inactive, ठीक है। जैसे ये वाला एग्जाम्पल देखें हम, फर्स्ट वाला, ये फर्स्ट वाला चेक करें, ये वाला, तो इसके अंदर क्या है, ये इधर की तरफ स्ट्रेच हो रहा है और ये इधर की तरफ स्ट्रेच हो रहा है, तो इसका जो नेट डायपोल मोमेंट होगा वो क्या होगा, ज़ीरो होगा, क्योंकि क्या कर रहे हैं दोनों अपने एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर रहे हैं। तो इस केस में जो हमारा, जो होगा वो क्या होगा, I R inactive होगा, क्योंकि यहाँ पे डायपोल मोमेंट क्या है, ज़ीरो। और अगर क्या बोला मैंने कि if not change, अगर डायपोल मोमेंट चेंज, अगर डायपोल मोमेंट चेंज नहीं हो रहा तो वो क्या होंगे, I R active होंगे। अब और I R active होंगे, I R sorry I R inactive होंगे। अगर डायपोल मोमेंट चेंज हो रहा है तो I R active होंगे, साथ के साथ रमन इनएक्टिव होंगे, मतलब बिल्कुल रिवर्स होगा। अगर I R active है तो रमन इनएक्टिव होगा, और अगर I R inactive है तो रमन एक्टिव होगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर डायपोल मोमेंट जो है मॉलिक्यूल की वो चेंज हो रही है तो वो I R active है, रमन इनएक्टिव है, और अगर चेंज नहीं हो रही तो वो क्या होगा, I R inactive होगा और रमन एक्टिव होगा। तो इस केस में हम बता सकते हैं कि ए और बी के केस में क्या हो रहा है, इस तरीके से हम यहाँ पे बता सकते हैं इसकी जो है। ये तो पूरी बात हमने किसकी कर ली, ये बात करी हमने लीनियर के केस में। सिमिलर टू सिमिलर बात हम किसके अंदर लेके चलेंगे, बेंट वाले केस के अंदर लेके चलेंगे कि बेंट वाले केस के अंदर क्या होगा। तो अब देखो in case of bent, bent के केस में जो हमने एग्जांपल कंसिडर किया वो ये किया, डिग्री ऑफ फ्रीडम का जो फॉर्मूला हम यूज़ करते हैं that is three N minus six. Translational degree of freedom तीन होते हैं, रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम भी तीन होंगे। वाइब्रेशनल हमें फाइंड आउट करने हैं, किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे, वो फॉर्मूला क्या होता है, three N is equal to total number of vibration. और टोटल नंबर ऑफ वाइब्रेशन कैसे फाइंड आउट करते हैं, vibrational plus rotational plus translational. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री इंटू में एन क्या होता है, नंबर ऑफ एटम, जितने नंबर ऑफ एटम इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, जैसे दो और एक तीन, तो कि टोटल नंबर ऑफ एटम कितने हो गए इसके अंदर, तीन। तो three into three is equal to translational कितने हैं, तीन है, रोटेशनल भी कितने हैं, तीन है, और वाइब्रेशनल हमें निकालने थे तो हमने एक्स मान लिया। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। एक्स की वैल्यू हमारे पास तीन आ गई, यानी कि हमारे पास जो total number of vibrational degree of freedom थे वो भी कितने आ गए, तीन आ गए। अब हमें पता लगाना है कि स्ट्रेचिंग कितने होंगे और इसके अंदर बेंडिंग कितने होंगे। तो स्ट्रेचिंग का फॉर्मूला एन माइनस वन, जितने नंबर ऑफ एटम उसमें से एक माइनस कर दो तो total number of atom S O two के अंदर कितने हैं, तीन है, तीन में से एक माइनस कर दिया, सॉरी तीन में से एक माइनस कर दिया, दो आ गए, तो यानी स्ट्रेचिंग हमारे पास कितने हो गए, दो हो गए। सिमिलर तरीके से बेंडिंग कैसे निकलते हैं, टोटल माइनस में स्ट्रेचिंग, तो टोटल कितने हैं, तीन है, स्ट्रेचिंग कितने आ गए, दो, तो तीन में से दो गए तो वन, ठीक है, यानी कि स्ट्रेचिंग तो हमारे पास दो हो गए और बेंडिंग हमारे पास एक हो गया। अब हम देख, अब हमें ये देखना है कि इनके अंदर से कौन से रमन एक्टिव होंगे, कौन से I R active या फिर इनएक्टिव होंगे, या रमन एक्टिव या इनएक्टिव होंगे।
तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे सबसे पहले हमने एग्जांपल कंसिडर किया ये वाला सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग की हमने क्या किया, इन दोनों को ऊपर की तरफ खींचा या फिर हम इन दोनों को नीचे की तरफ खींचें, या एक एसिमेट्रिक स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, एक को ऊपर एक को नीचे, या फिर क्या कर सकते हैं इन दोनों को ऐसे पास में लेके आए और उसको ऊपर की तरफ खींच दिया, इस तरीके से कर सकते हैं। तो इनमें क्या होगा कि जब इसमें क्या हो रहा है, देखो ये भी ऊपर की तरफ है, ये भी ऊपर की तरफ है, यानी कि इसके अंदर जो हमारा डायपोल मोमेंट का जो चेंज है वो क्या है, ज़ीरो। और अगर ज़ीरो डायपोल मोमेंट होता है तो वो क्या होते हैं, आई आर एक्टिव. जैसा मैंने आपको पीछे बताया था कि if the dipole moment of the molecule change so I R active, if not change so I R inactive. तो वो क्या है, इन आई आर इनएक्टिव है। तो इसके, इस केस के अंदर क्या हो रहा है कि ये दोनों अपने एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कैंसिल आउट कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये आई आर इनएक्टिव हो गए। और अगर ये आई आर इनएक्टिव हैं तो क्या हो जाएंगे यहाँ पे, रमन एक्टिव। तो ये क्या हो जाएंगे, रमन एक्टिव, इसका रिवर्स। सिमिलर तरीके से ये दोनों भी क्या करेंगे, एक दूसरे के इफेक्ट को यहाँ पे कैंसिल आउट करेंगे। तो और आई आर एक्टिव है, that's why it is called as Raman active. तो क्या हो जाएंगे यहाँ पे, रमन एक्टिव हो जाएंगे। अब ये वाले हैं, देखो इसमें क्या हो रहा है, एक को तो हम ऊपर की तरफ स्ट्रेच कर रहे हैं और एक को हम नीचे की तरफ, यानी कि इसके अंदर क्या होगा, कुछ ना कुछ इसका नेट डायपोल मोमेंट होगा। अगर, अगर नेट डायपोल मोमेंट है तो क्या कहलाएगा, आई आर एक्टिव. और अगर आई आर एक्टिव है तो ये क्या कहलाएगा, रमन इनएक्टिव। क्या कहलाएगा, रमन इनएक्टिव। सिमिलर तरीके से यहाँ पे भी डायपोल मोमेंट चेंज है, that's why it is called as I R active and Raman inactive, Raman inactive. So ये हमारा था पूरा AB2 टाइप के मॉलिक्यूल के बारे में, उसके symmetry एलिमेंट्स के बारे में, उसके वाइब्रेशनल मोड्स के बारे में, किस तरीके से वहाँ पे आते हैं। सो, आज के लेक्चर में इतना ही। इसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you.